हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप? मैं Saurabh Dubey Magnet Brains Hindi medium पर आपका स्वागत करता हूं। उम्मीद करता हूं बढ़िया होंगे, जबरदस्त होंगे, बढ़िया अपनी पढ़ाई चल रही होगी, बोर्ड एग्जाम की तैयारियां चल रही होंगी। जैसा कि अपना पार्ट सात चल रहा है निर्देशांक ज्यामिति, और इसमें हमने बात कर लिया है उदाहरण संख्या एक से लेकर पांच तक, है ना। और दूरी सूत्र कैसे कैसे अप्लाई करना है क्वेश्चंस के अंदर, वो सब कुछ सीखा है। हर टाइप का क्वेश्चन हमने पहले ही कर लिया है। जो स्टूडेंट मेरी पिछली दो क्लासेस देखे होंगे सात दशमलव एक में, उनसे कोई क्वेश्चन फंसने वाला नहीं है, सब कुछ आसान लगेगा। और जो पहली बार देख रहे हैं वो ये देखने के बाद पिछली दो क्लासेज भी देखेंगे, क्योंकि वो दोनों क्लासेज आपके कॉन्सेप्ट को और ज्यादा अच्छा बिल्ड देंगी, ठीक है। तो पिछली दो क्लासेज जरूर देखना है। तो स्टार्ट करने से पहले दोस्त एक छोटी और जरूरी बात आपके लिए, जैसा कि आपको पता है मैग्नेट ब्रेन्स प्रोवाइड करता है हाई क्वालिटी एजुकेशन, जहां हिंदी मीडियम विद्यार्थियों को मिलती है छठी से लेकर बारहवीं क्लास तक की सारी क्लासेज, और वहीं इंग्लिश मीडियम स्टूडेंट्स को मिलती है केजी टू ट्वेल्थ सारी क्लासेज, वो भी दोस्त बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट। मतलब इन क्लासेस को देखने के लिए आपको किसी भी प्रकार का कोई पेड सब्सक्रिप्शन वगैरह नहीं लेना पड़ता है, सब कुछ आपके लिए यूट्यूब पर बिल्कुल फ्री में अवेलेबल करा दिया गया है। आपको जरूरत है सिर्फ मेहनत करने की, जबरदस्त मेहनत करेंगे, अपने बोर्ड एग्जाम में एक बेहतरीन नंबर लाएंगे। बेहतरीन स्कोर प्राप्त करने के लिए आप ग्रैब करना नहीं भूलेंगे ई नोट्स और ई बुक्स, जिसका लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया है। तो स्टार्ट करते हैं अपना प्रश्नावली सात दशमलव एक। आप देख रहे हैं पार्ट सात निर्देशांक ज्यामिति। आइए देखते हैं प्रश्न संख्या एक। बिंदुओं के निम्नलिखित युग्मों के बीच की दूरियां ज्ञात कीजिए। अब बड़ा ही आसान सा क्वेश्चन, बड़ा ही बेसिक सा क्वेश्चन कि आपको दो बिंदु दिए हैं, मान लो ये ए है ये बी है, दो बिंदु दिए हुए हैं, इनके बीच की दूरी निकालनी है, बात खत्म। आइए देखते हैं कैसे इसको सॉल्व करेंगे। सबसे फर्स्ट पार्ट लेते हैं। मैंने मान लिया ये वाला बिंदु जो है आपका ए है, तो ए का निर्देशांक हो जाएगा दो कॉमा तीन। इसको मैं मान लेता हूं बी फोर कॉमा वन। जैसा कि आपको पता होना चाहिए, नहीं भी पता है तो कोई बात नहीं, मैं बता रहा हूं कि ये वाला एक्स वाई होता है, ये भी एक्स वाई होता है, तो इसको मैं एक्स वन वाई वन बोल देता हूं और इसको मैं एक्स टू वाई टू बोल देता हूं। दूरी सूत्र क्या होता है, ए और बी के बीच की डिस्टेंस निकाल रहे हैं, तो ए बी कितना हो जाएगा, यहां बीच में बराबर का चिन्ह नहीं लगाएंगे दोस्त, ए बी कितना हो जाएगा, दूरी का फॉर्मूला आप सभी को याद होगा, under root x two minus x one का square plus y two minus y one का स्क्वायर। कुछ करना ही नहीं है, बस वैल्यूज पुट करो, इनके मान को यहां पर रखो, बात खत्म। आओ देखते हैं कैसे बात खत्म करते हैं। x2 है अपना फोर, मतलब पहले वाले में से पहले वाले को माइनस कर दो, फोर माइनस टू का वर्ग प्लस दूसरे वाले में से दूसरे वाले को माइनस कर दो, वन माइनस थ्री का वर्ग, इसको सॉल्व कर दो, आपका आंसर आ जाएगा। Four minus two is two, two का square plus one minus three कितना होता है, माइनस टू, माइनस टू का स्क्वायर, टू का स्क्वायर होता है दोस्त फोर, और माइनस टू का स्क्वायर भी होता है फोर, फोर एंड फोर कितना, under root eight. Under root eight को हम क्या लिख सकते हैं, टू रूट टू इकाई, टू रूट टू इकाई। अंडर रूट एट को कैसे टू रूट टू लिख सकते हैं, बार बार बताता हूं, लेकिन फिर भी फिर भी कुछ स्टूडेंट गलती कर देते हैं। देखो यहाँ पर दो दूना चार दूना आठ हो गया, एक पेयर बाहर निकाल लेंगे टू का, एक जोड़ा बाहर निकल जाएगा, ये वाला यहीं रोता रहेगा बीच में। क्लियर है कैसे निकाला? ऐसे ही हम सेकंड और थर्ड पार्ट भी खेल जाएंगे। बड़ा ही आसान सा, बड़ा ही आसान सा है ये। तो इसका स्क्रीनशॉट लो। इसके बाद हम आते हैं सेकंड और थर्ड पार्ट पे। तो दोस्त अब हम बात करेंगे सेकंड पार्ट की, ध्यान से देखेंगे, ध्यान से देखेंगे इसका सेकंड पार्ट, ये वाला सेकंड पार्ट की बात करेंगे। इसमें P मान लेते हैं, इस बिंदु को P मान लेते हैं माइनस पांच कॉमा सेवन। ए बी भी मान सकते हो, ऐसा कुछ नहीं है कि सर पहले में A मान लिया तो दूसरे में P मानना है क्या, नहीं, कुछ भी मान लो, ए बी एम एन कुछ भी मान लो, एक्स वाई। P मैंने मान लिया माइनस पांच कॉमा सेवन और Q मैंने मान लिया माइनस वन कॉमा थ्री। इन दोनों के बीच की दूरियों को फटाफट से निकालेंगे। ये हो गया एक्स वन वाई वन, ये हो गया एक्स टू वाई टू, और अपना दूरी का सूत्र जो होता है under root x two minus x one square plus y two minus y one square, है ना। अब तो सबको फॉर्मूला याद हो चुका होगा। अभी भी कोई है क्या, अभी भी कोई है क्या जिसको फॉर्मूला याद नहीं है और जो पिछली दो क्लास देख रहा है? मान लो आपकी पहली क्लास है तो चलो माफी मिल जाएगी, लेकिन जो पिछली दो क्लासेस देखते हुए आ रहा है और अभी तक फॉर्मूला नहीं याद है, अपने आप की पिटाई दोस्त खुद कर लें आप, ठीक है। ऐसा नहीं होना चाहिए। यहां देखो x2 कितना है, माइनस वन, अरे कुछ नहीं, minus one, x two y two सब छोड़ो, पहले वाले में से पहले वाले को घटा दो, माइनस वन में से माइनस करना है माइनस फाइव को, सिंपल सी बात है ये तो, प्लस दूसरे वाले में से दूसरे वाले को घटा दो, तीन माइनस सात का वर्ग, बात खत्म। कितना कितना माइनस माइनस हो गया दोस्त प्लस, ध्यान से देखेंगे, माइनस माइनस प्लस, प्लस का पांच और माइनस का एक चार, चार का वर्ग प्लस तीन माइनस सात होता है माइनस चार, माइनस चार का वर्ग, चार का वर्ग हो गया सोलह, माइनस चार का भी वर्ग हो गया सोलह, सोलह और सोलह हो गया बत्तीस, बत्तीस को हम लिख सकते हैं फोर रूट टू इकाई, इकाई। कोई दिक्कत? ये बत्तीस को कैसे लिख दिया फोर रूट टू, ये भी बता देता हूं, लगे हाथ। बत्तीस होता है दो गुणे दो गुणे दो गुणे दो गुणे दो, ज्यादा बार दो तो नहीं बोल दिया, पांच बार है ना। ये वाला ये वाला जोड़ा बाहर निकलेगा, दो दूना चार बाहर निकलेगा और अंडर रूट में टू बच जाएगा। क्लियर है बात? क्लियर है, कोई दिक्कत वाली बात नहीं। एक बार स्क्रीनशॉट लेंगे और देखेंगे इसका हम थर्ड पार्ट जो बहुत इंपॉर्टेंट है, बहुत बार एग्जाम में आ चुका है इसका थर्ड पार्ट, ध्यान से देखेंगे। है कुछ नहीं, बस ए और बी में आप लोग थोड़ा सा कंफ्यूज हो जाते हैं, तो इसको ए बोल दिया और इसको बी वाले को बी बोल दिया, माइनस ए माइनस बी।
जब इसमें ए और बी दिया है तो कुछ और मान लेते हैं, थोड़ा ज्यादा बढ़िया लगेगा हमें। एम और एन मान लेते हैं। क्या एम और एन? एम एन निकालेंगे दोस्त, under root x two minus x one का वर्ग plus y two minus y one का वर्ग। फॉर्मूला याद होना चाहिए, फॉर्मूला हमेशा लिखना है, फॉर्मूले का भी नंबर मिलता है बोर्ड एग्जाम में। पूरा क्वेश्चन सही कराएंगे, फॉर्मूला नहीं लिखेंगे आपका नंबर काट लिया जाएगा, क्योंकि बोर्ड में स्टेप मार्किंग होती है, वहां पे बताया जाता है कि इस वाली लाइन का आधा नंबर, इस वाली लाइन का एक नंबर, इस वाली लाइन का आधा नंबर, ऐसे करके लाइन वाइज नंबर मिलता है। एक भी लाइन मिस हुआ काम खत्म, टाई टाई फिस हो जाएगा सब। ऐसा नहीं करना, गलती नहीं करनी। आओ देखते हैं इसको एक बार जल्दी से। मान रखेंगे, x2 का मान है माइनस ए, फिर माइनस का चिन्ह है, पहले में से पहले घटाओ ना, minus A minus A minus A minus A का वर्ग प्लस दूसरे में से दूसरे को घटाएंगे, minus B minus B minus B में से माइनस कर देंगे बी को। बहुत बेहतरीन, ध्यान से देखेंगे इसको, ये हो गया minus A minus A minus two A का वर्ग plus minus B minus B minus two B का वर्ग। माइनस टू ए का वर्ग दोस्त आपको पता होना चाहिए होता है four A square, minus two B का भी वर्ग होता है four B square. Four common लेके बाहर निकालेंगे तो फोर का अंडर रूट जो होता है अंडर रूट फोर टू होता है, टू बाहर निकल जाएगा, अंडर रूट में बच जाएगा A square plus B square. किसी समझदार बच्चे को ये तो नहीं लग रहा है कि सर ये वाला जो ए स्क्वायर है और ये बी स्क्वायर है, ये भी वर्ग है, ये भी बाहर निकल जाएंगे? नहीं निकलेगा दोस्त, बीच में प्लस लगा है। अगर ऐसा होता ए स्क्वायर गुणे बी स्क्वायर तो आप लिख सकते थे कि ए बी आएगा, लेकिन यहां पर बीच में प्लस लगा है, ये टस से मस नहीं होंगे, जैसे हैं वैसे ही पड़े रहेंगे। लिख दो इकाई, लिख दो इतना इकाई। अब बताओ समझ में आ गया? कुछ नहीं किया, बस मान ही रखना है, प्लस माइनस की गलती नहीं करना है, अपने आप आंसर आ जाएगा, टेंशन वाली कोई बात नहीं है। स्क्रीनशॉट ले लेंगे और बढ़ेंगे आगे। बढ़िया चकाचक। आइए देखते हैं आगे की बात। प्रश्न संख्या दो। प्रश्न संख्या दो में बात हो रही है बिंदुओं 0, 0 और 36, 15 के बीच की दूरी ज्ञात कीजिए। बड़ा ही आसान सा टास्क है। इसको मैंने मान लिया पॉइंट ए, क्या मान लिया दोस्त? पॉइंट ए, और दूसरे को मान लेंगे पॉइंट बी। ये रहा पॉइंट ए और ये रहा पॉइंट बी। ये हो गया एक्स वन वाई वन और ये हो गया आपका एक्स टू वाई टू। बड़ा ही आसान सा गेम है। फिर से फॉर्मूला लिखेंगे, दूरी सूत्र लगाएंगे यहाँ पर ए बी, ए बी का मान कितना, ए बी का फॉर्मूला लिखेंगे x two minus x one का square plus y two minus y one का स्क्वायर। कोई डाउट यहाँ तक? बिल्कुल आसान चीजें हैं। X one x two y one y two सबका मान रखेंगे, पहले में से पहले को माइनस करेंगे, छत्तीस माइनस जीरो का वर्ग, छत्तीस माइनस जीरो का वर्ग प्लस दूसरे में से दोस्त दूसरे को माइनस करेंगे, y2 में से y1 को माइनस करेंगे, 15 माइनस जीरो का वर्ग।
अब कुछ नहीं करना, मान रख दिया, अब इनको डायरेक्टली हम सॉल्व करेंगे और अपना आंसर आ जाएगा। किस प्रकार से देखें ध्यान से, यहां पर हो गया 36 का स्क्वायर प्लस ये हो गया 15 का स्क्वायर। 36 का स्क्वायर करेंगे, एक बार ध्यान से देखें 36 का स्क्वायर कितना होता है। तो 36 के स्क्वायर की बात हो रही है, अगर हम इसको शॉर्ट ट्रिक से करें तो चलो शॉर्ट ट्रिक छोड़ो, बेसिक से बताता हूँ, शॉर्ट ट्रिक की अलग क्लास में बताऊंगा। 36 और 36 को आप गुणा करेंगे, 36 हो गया 3 कैरी, छत्तीस अट्ठारह, उन्नीस बीस इक्कीस, ऐसे ही 3 से गुणा करेंगे 18 1 3 त्रिका 9 और 1 10, ये आ चुका है आपका 1296। कितना आ गया दोस्त, अंडर रूट 1296। और 15 का करेंगे, 15 का आपको याद होना चाहिए कितना होता है 225। इन दोनों को जोड़ेंगे, जोड़ने पर कितना आ रहा है, ए बी का मान कितना आ जाएगा, तो अंडर रूट देखो 6 और 5 11, 1 हो गया, कैरी 1 हो गया, 9 और 2 11 और 1 12, कैरी 1 हो गया, 12 और 2 14 और 1 15, कितना आ चुका है अंडर रूट 1521। किसका मान, ये आ चुका है आपका ए बी का मान इतना इकाई। अगर हम 1521 को 1521 को फैक्टराइज करके देखें तो क्या-क्या फैक्टर्स इसके निकल के आ रहे होंगे। 3 से काटेंगे, 3 पंजे 15 और 3 सत्ते 21, फिर से 3 से काटेंगे, 3 वन जा 3 एंड 2 5, 3 6 जा 18, 3 9 जा, और ये 13 से 13 और ये 13 से 1। क्लियर है बातें? तो मतलब कि 1521 को हम लिख सकते हैं under root three into three into thirteen into thirteen. देखो 3 का पेयर बन रहा है, इसको बाहर निकाल लेंगे एक बार, और ऐसे ही 13 का पेयर बन रहा है, जोड़ा बन रहा है, इसको बाहर निकाल लेंगे। और जो ए बी की दूरी आ गई, ए और बी दोनों ही बिंदुओं के बीच की जो दूरी आ गई दोस्त कितनी हो गई, थर्टीन थ्री जा थर्टी नाइन, उनतालीस इकाई। तो ये तो पहली बात हो गई जो यहाँ पर बात की गई थी कि बिंदुओं ए तथा बी के बीच की दूरी ज्ञात करो। इसमें हमने दूरी सूत्र लगाया, दूरी सूत्र लगाने के बाद हमने x1, y1, x2 और y2 का मान इसमें रखा और अपना आंसर आ चुका है उनतालीस इकाई, 39 यूनिट्स। कोई दिक्कत वाली बात यहां तक सब कुछ क्लियर है। अब बात करेंगे आगे, क्या अब आप अनुच्छेद 7.2 में दिए दोनों शहरों ए तथा बी के बीच की दूरी ज्ञात कर सकते हैं? तो ये अनुच्छेद 7.2 क्या है? जब आप NCERT पढ़ रहे होंगे, NCERT के स्टार्टिंग में जो अनुच्छेद अपना 7.2 है जिसमें ये बात लिखी हुई है, तो ये बात क्या लिखी हुई है, एक शहर बी एक अन्य शहर ए से 36 किलोमीटर पूर्व और 15 किलोमीटर उत्तर है। देखो ये उत्तर की दिशा है, ये पूर्व की दिशा है, तो 36 किलोमीटर पूर्व यहाँ आ गया, 15 किलोमीटर उत्तर यहाँ आ गया, मतलब बिंदु बी का निर्देशांक ये हो जाएगा, बिंदु ए का निर्देशांक ये हो जाएगा, इन दोनों के बीच की दूरी, तो बी का निर्देशांक कितना हो जाएगा, 36 ये x वाला 36 हो गया, y वाला कितना है 15, तो छत्तीस कॉमा पंद्रह। ये मूल बिंदु है ए, मूल बिंदु का निर्देशांक शून्य कॉमा शून्य। अभी आपने क्या किया, अभी आपने शून्य कॉमा शून्य और छत्तीस कॉमा पंद्रह इन्हीं के बीच की दूरी तो निकाला, तो बिल्कुल हाँ, इसका आंसर क्या हो जाएगा, बिल्कुल हम दोनों शहरों ए और बी के बीच की दूरी हम निकाल सकते हैं। तो इस प्रकार से हम रियल लाइफ में भी यूज करते हैं किसका, निर्देशांक ज्यामिति का। क्लियर है बातें, कोई दिक्कत वाली बात यहां तक? एक बार स्क्रीनशॉट लेंगे इसका और बढ़ेंगे हम प्रश्न संख्या तीन की तरफ। तो बात करते हैं प्रश्न संख्या तीन की, देखेंगे अब अगला अपना प्रश्न, प्रश्न संख्या तीन। बहुत ही जबरदस्त एक्सरसाइज है ये प्रश्न संख्या तीन में, मतलब सब में कहीं ना कहीं दोस्त दूरी सूत्र का यूज हो रहा है। दूरी सूत्र एकदम जबरदस्त तरीके से याद भी होना चाहिए और उसको प्रश्नों में यूज कैसे करना है वो भी आपको आना चाहिए। आइए देखते हैं प्रश्न संख्या तीन। निर्धारित कीजिए कि क्या बिंदु एक कॉमा पाँच, दो कॉमा तीन और माइनस दो कॉमा माइनस ग्यारह संरेखी हैं। मैंने बताया था इस तरह का एग्जाम्पल आपको कि संरेखी कैसे सिद्ध करेंगे। यहां पर आपके पास तीन बिंदुएं हैं ए, बी और सी। सबसे पहला काम क्या करना है, पहले ए और बी के बीच की दूरी निकालनी है, फिर बी और सी के बीच की दूरी निकालनी है, फिर ए और सी के बीच की दूरी निकालनी है। इन तीनों के बीच बीच की दूरी निकालेंगे। स्टार्ट करते हैं ए और बी से। ए और बी से ए बी, ए बी में ये एक्स वन हो जाएगा, ये वाई वन हो जाएगा, ये एक्स टू हो जाएगा और ये वाई टू हो जाएगा। अब कुछ नहीं, हम ए बी के लिए फॉर्मूला लिखेंगे दोस्त। ए बी का फॉर्मूला, ए बी का फॉर्मूला क्या हो जाएगा, ध्यान से देखें यहां पर। ए बी का फॉर्मूला आपका यहां हो जाएगा अंडर रूट करणी में x two minus x one का square plus y two minus y one का स्क्वायर। कोई दिक्कत वाली बात, आसान है, ठीक है। वही काम, वही काम, कुछ नया नहीं। पहले में से पहले को माइनस कर दो, दो माइनस एक का वर्ग धन, दूसरे में से दूसरे को माइनस कर दो, तीन माइनस पांच का वर्ग। इसको सॉल्व करेंगे और हमारे पास ए बी आ जाएगा दो माइनस एक एक, एक का वर्ग एक, तीन माइनस पांच माइनस दो और माइनस दो का जब आप वर्ग करेंगे तो चार आ जाएगा। मतलब ये मिला जुला के करणी में पांच अंडर रूट फाइव इकाई आ चुका है क्या, ए और बी के बीच की दूरी। ए बी हमारे पास आ चुका है अंडर रूट फाइव। अब हम बात करेंगे बी सी। बी सी निकालेंगे तो ये बदल जाएंगे, मतलब ये तो गायब हो गया, ये वन हो जाएगा, ये वन हो जाएगा, तो ये बन जाएगा एक्स वन वाई वन और ये बन जाएगा अपना एक्स टू वाई टू। किसके लिए, बी सी के लिए। अब इसका काम खत्म हो गया। अब यहां पर आ जाओ, बी और सी पॉइंट को देखो, इनके बीच की दूरी निकालेंगे। बात करेंगे हम बी सी की। बी सी हो जाएगा अंडर रूट पहले में से पहले को माइनस, माइनस दो और इसको माइनस करना है मतलब माइनस दो, इसका वर्ग प्लस दूसरे में से दूसरे को माइनस, माइनस ग्यारह माइनस तीन का वर्ग, माइनस ग्यारह माइनस तीन का वर्ग। आइए इसको सॉल्व करते हैं। माइनस दो और माइनस दो हो गया माइनस चार, और माइनस चार का वर्ग होता है सोलह, प्लस माइनस ग्यारह माइनस तीन कितना हो गया माइनस का चौदह। अब माइनस चौदह का वर्ग हो रहा है तो ये कितना हो जाएगा वन नाइन्टी सिक्स। माइनस चौदह का वर्ग कितना हो जाएगा वन नाइन्टी सिक्स। इन दोनों को जोड़ना, इन दोनों को ऐड कर दो, छः और छः बारह, दो कैरी वन, नौ और एक दस और एक ग्यारह, एक कैरी वन, एक और एक कितना आ गया दो आ गया, दो सौ बारह आ चुका है। दो सौ बारह का एक बार आप क्या करेंगे, प्राइम फैक्टराइजेशन करेंगे टू वन टू का, इसको पहले टू से डिवाइड करेंगे, ये कितना आ जाएगा one zero one, one zero six, one zero six. इसको दोबारा दो से करेंगे तो कितना आ जाएगा फिफ्टी थ्री, फिफ्टी थ्री, और ये दोबारा से 53 से ही कट होगा क्योंकि फिफ्टी, फिफ्टी थ्री एक प्राइम नंबर है, एक अभाज्य संख्या है। तो यहाँ से अपना आ चुका है कितना 212 का गुणनखंड करने पर दो बाहर निकल जाएगा और अंडर रूट में रह जाएगा 53। क्लियर है बातें, कोई दिक्कत वाली बात यहाँ तक नहीं है। अब बात करेंगे बीसी की बात हो चुकी है, अब एसी की बात करेंगे, पहले और आखिरी एसी की बात करेंगे। ध्यान से देखेंगे एसी को एक बार। अब x1 y1 x2 y2 फिर से बदल जाएगा। अब हम क्या करेंगे, इसको बोल देंगे ए और सी में, ये हो गया अपना x1 y1, है ना। जिसको आप निकाल रहे हैं, जिन दो बिंदुओं के बीच की दूरी निकाल रहे हैं, उन्हीं को x1 y1 और x2 y2 बनाना होगा आपको। यहाँ पर AC के बीच की जब दूरी निकालेंगे, पहले में से पहले को माइनस कर दो, माइनस दो माइनस एक का वर्ग प्लस दूसरे में से दूसरे को माइनस करेंगे, माइनस ग्यारह माइनस पाँच का वर्ग। जब इसको आप सॉल्व कर रहे होंगे, माइनस दो माइनस एक कितना हो गया, माइनस का तीन, और माइनस तीन का वर्ग होता है नौ। इसी प्रकार से माइनस ग्यारह माइनस पाँच कितना हो गया, माइनस का सोलह, माइनस का सोलह का जब आप जब आप वर्ग करेंगे तो ये आ जाएगा दो सौ, दो सौ छप्पन। कितना, दो सौ छप्पन। क्लियर है बातें। अब इन दोनों को जोड़ दो, जोड़ने पर कितना आ जाएगा, नौ छह पंद्रह, मतलब कि दो सौ पैंसठ आ रहा है। कितना आ गया, दो सौ पैंसठ। अब आप जब ए बी, बी सी और सी ए को देख रहे हैं, ये संरेखी कब होंगे? हमारे पास तीन चीजें आ चुकी हैं, ए बी आ चुका है, बी सी आ चुका है और सी ए आ चुका है। ये संरेखी कब होंगे? जब किसी दो को जोड़ने पर, किसी भी दो को जोड़ने पर हमें तीसरा मिल रहा हो। यहां पर आप देख सकते हैं किसी दो को जोड़ने पर तीसरा नहीं मिल रहा है, मतलब ए बी और सी, ए बी और सी संरेखी नहीं है, या लिख सकते हैं असंरेखी हैं। क्या है ये? नॉन कोलिनियर पॉइंट्स हैं, असंरेखी बिंदु हैं, असंरेखी बिंदु हो जाएंगे। क्लियर है बात? एक बार इसका भी आप स्क्रीनशॉट ले लेंगे, उसके बाद हम आगे बढ़ रहे होंगे।
तो ठीक है, बढ़ते हैं अपने अगले क्वेश्चन पर, प्रश्न संख्या चार की तरफ। ये रहा दोस्त आपका प्रश्न संख्या चार। बात हो रही है, जांच कीजिए कि क्या बिंदु पांच कॉमा माइनस दो, छह कॉमा चार और सात कॉमा माइनस दो एक समद्विबाहु त्रिभुज के शीर्ष हैं। मतलब एक त्रिभुज के तीनों शीर्ष आपको दिए हुए हैं यहाँ पर, ए बी और सी। ए भी दिया हुआ है, बी भी दिया हुआ है और सी भी दिया हुआ है। ए का निर्देशांक मैंने बोल दिया पांच कॉमा माइनस दो है, बी का निर्देशांक मैंने बोल दिया छह कॉमा चार है और सी का निर्देशांक मैंने बोल दिया सात, सात कॉमा माइनस दो है। त्रिभुज के तीनों के तीनों निर्देशांक आपको पता है। आपको ये डिसाइड करना है, आपको ये निर्धारित करना है कि क्या ये त्रिभुज एक समद्विबाहु त्रिभुज है। समद्विबाहु त्रिभुज में खास बात क्या होती है कि इसकी दो भुजाएं आपस में बराबर होती हैं। मतलब अगर हमने ये सिद्ध कर दिया कि इसकी कोई भी दो भुजा, कोई भी दो भुजा आपस में बराबर है, तब इसको हम बोल सकते हैं कि हाँ ये समद्विबाहु त्रिभुज है। तो ये डिसाइड करने के लिए कि दो भुजाएं आपस में बराबर हैं, आपको हर एक भुजा निकालनी पड़ेगी, मतलब हर एक बिंदु के बीच की दूरी निकालनी पड़ेगी। सबसे पहले बात करेंगे हम ए बी की। ए बी की बात होगी, सबसे पहले ए का निर्देशांक लिखेंगे पांच कॉमा माइनस दो और बी का निर्देशांक लिखेंगे कितना है बी का, छह कॉमा चार। अब बात करेंगे, ये हो गया एक्स वन वाई वन, ये हो गया एक्स टू, ये हो गया वाई टू। हम ए बी हम क्या करेंगे, एक फॉर्मूला लगाएंगे अपना दूरी सूत्र का फॉर्मूला। दूरी सूत्र का फॉर्मूला होता है दोस्त x two minus x one का वर्ग plus y two minus y one का वर्ग। यहां ध्यान से देखो, एक्स टू मतलब पहले वाले में से पहले वाले को माइनस करेंगे, छह माइनस पांच का वर्ग प्लस दूसरे वाले में से मतलब चार में से दूसरे वाले को माइनस करेंगे तो ये हो जाएगा चार माइनस माइनस दो का वर्ग। क्लियर है बातें, कोई दिक्कत यहां तक नहीं है। अब क्या करने वाले हैं, अब हम ये करेंगे कि इसको सॉल्व कर देते हैं, ए और बी के बीच की दूरी निकाल लेते हैं। छह माइनस पांच एक, एक का वर्ग हो जाएगा दोस्त एक। ये देखो माइनस माइनस प्लस हो गया, चार और दो छह हो चुका है और छह का वर्ग हो गया थर्टी सिक्स, मतलब ये आ चुका है अंडर रूट थर्टी सेवन इकाई। हमारे पास ए बी आ चुका है कितना, under root thirty seven, under root thirty seven. एक तो निकल गई, एक भुजा आपको पत, आ, पता चल गई कितनी है, एक साइड आपने निकाल लिया। अब क्या करेंगे, अब नंबर आएगा बीसी का, और जैसे आपने ए बी के साथ खेला ऐसे ही बीसी के साथ खेलेंगे। ध्यान से देखें बीसी, अब बीसी के लिए ये हमारा x1 y1 बन जाएगा और ये वाला अपना x2 y2 बन जाएगा। क्लियर हो रही है बातें? वही दूरी सूत्र, कुछ नया नियम नहीं, वही वाली बात। पहले में से पहले को माइनस करेंगे, मतलब कि सात में से छह को माइनस करेंगे, इसका वर्ग प्लस दूसरे में से दूसरे को माइनस करेंगे, माइनस दो माइनस चार, माइनस दो माइनस चार का वर्ग।
इसको सॉल्व करेंगे, इसको हम लोग सॉल्व करेंगे, सात माइनस छह एक, एक का वर्ग एक, माइनस दो माइनस चार होता है माइनस छह, माइनस छह का वर्ग करेंगे तो थर्टी सिक्स हो जाएगा और ये अपने पास आ चुका है under root thirty seven units, करड़ी में सैंतीस इकाई। तो मतलब आपने देखा कि हमने बीसी निकाला और ये भी आ गया अंडर रूट थर्टी सेवन। अब बारी किसकी है? अब एसी की है। सर दो भुजा बराबर तो हो गई, तीसरी क्यों निकालने की जरूरत है? हम बोल सकते हैं ना कि दो भुजाएं बराबर हैं, ये समद्विबाहु त्रिभुज हो चुका है। तीसरी इसलिए निकालनी पड़ेगी आपको कि हो सकता है तीसरा भी इतना ही आ जाए, इसका मान भी अंडर रूट थर्टी सेवन आ जाए, तब तो ये समद्विबाहु नहीं रहेगा, तब तो इसको हमें समबाहु त्रिभुज बोलना पड़ेगा। तो आपको ये सिद्ध करना है कि ये समद्विबाहु त्रिभुज है, मतलब कि आपको तीन की तीनों भुजाएं निकालनी ही पड़ेंगी। तो आइए ज्ञात करते हैं, निकालते हैं कि एसी कितना होगा। जब आप एसी निकालेंगे, जब आप एसी निकालेंगे दोस्त, तो ये एक्स वन वाई वन बन जाएगा और ये एक्स टू वाई टू बन जाएगा। क्लियर है? आप चाहो तो इसको एक्स वन वाई वन और इसको एक्स टू वाई टू भी बना सकते हो, कुछ गलत नहीं होगा। आइए निकालते हैं अब हम एसी। ध्यान से देखेंगे, यहां पर एसी की बात हो रही है तो एसी हो जाएगा अंडर रूट पहले वाले में से पहले वाले को माइनस सात माइनस पांच, सात माइनस पांच का वर्ग प्लस दूसरे वाले में से दूसरे वाले को माइनस माइनस दो माइनस माइनस दो का वर्ग। इसको सॉल्व करेंगे, अपना आंसर आ जाएगा। ये देखो माइनस माइनस प्लस, प्लस दो और माइनस दो कैंसिल होके ये तो जीरो बन चुका है। कैसे? माइनस माइनस प्लस, तो ये दो प्लस का हो गया, ये दो माइनस का कट पिट के जीरो हो गया, ये तो खत्म हो गया। यहां पर देखो सात माइनस पांच, सात माइनस पांच होता है दो, दो का वर्ग चार, तो ये आ गया करड़ी में चार, मतलब कि दो इकाई। कितना आ गया? दो इकाई। तो आपने देखा कि यहां पर दो भुजाएं तो आपस में बराबर हैं, कौन कौन सी? ये वाली करड़ी में सैंतीस और ये वाली करड़ी में सैंतीस, ये दोनों भुजाएं आपस में बराबर हैं। लेकिन जब बात हो रही है तीसरी भुजा की, तो तीसरी भुजा यहां पर बराबर नहीं है। तो आप यहां पर लिख सकते हैं कि ए बी जो है वो बराबर है बी सी के, अतः त्रिभुज एबीसी जो है वो एक समद्विबाहु त्रिभुज, एक आइसोले-, आइसोसेलेस ट्रायंगल है, एक समद्विबाहु त्रिभुज हो जाएगा, एक समद्विबाहु त्रिभुज हो जाएगा। कोई डाउट वाली बात इसमें? तो बड़े ही आसान क्वेश्चन है, जरूरत है एक बेहतरीन लेवल की कैलकुलेशन की, क्योंकि यहां पर आप प्लस माइनस में बहुत गलतियां करने वाले हैं। तो गलतियां कब नहीं होंगी? जब आप इसकी एक बेहतरीन प्रैक्टिस करेंगे, एक बार मेरे साथ और एक से दो बार खुद से प्रैक्टिस करेंगे बिना किसी सपोर्ट के। ना तो मोबाइल फोन में कुछ देखना है, ना तो कहीं भी सॉल्यूशन आपको देखना है। आ रही है बात समझ में? खुद से करना है ये एक्सरसाइज। जैसे ही प्रश्नावली यहाँ पर खत्म होगी वैसे ही आपको क्या करना है, एक क्विक रिवीजन करना है, खुद से सभी प्रश्नों को हल करने की कोशिश करना है। ये काम करते रहेंगे तो आप जिंदगी में कभी ये चीजें नहीं भूल पाएंगे। एक बार स्क्रीनशॉट लेंगे और बढ़ेंगे हम प्रश्न संख्या पांच की तरफ।
बात करते हैं अपने अगले क्वेश्चन, नेक्स्ट नेक्स्ट क्वेश्चन की बात, प्रश्न संख्या पांच। ऐसा एक क्वेश्चन आपको अगर याद हो तो मैंने उदाहरण में करवाया था, उदाहरण तीन या उदाहरण चार में करवाया था। यहां पर भी वही क्वेश्चन है, उसी से रिलेटेड क्वेश्चन है। क्या बोल रहा है, किसी कक्षा में चार मित्र बिंदुओं ए, बी, सी और डी पर बैठे हुए हैं, जैसा कि आकृति में दर्शाया गया है। ये चार मित्र हैं, ए बी सी डी पर बैठे हुए हैं। जरा इनके निर्देशांक बता देना, इनके निर्देशांक बता देना क्या क्या होगा। तो ए की अगर हम बात करें, ए की बात, तो ए एक्स पर तो तीन है और वाई पर देख सकते हैं चार है, तो इस बिंदु का निर्देशांक आ गया तीन कॉमा चार। इसी प्रकार से अगर हम बी की बात करते हैं तो बी एक्स पर तो छह है और वाई पर कितना है, सात है, तो इसका निर्देशांक आ चुका है छह कॉमा सात। ऐसे ही सी और डी निकालो, सी एक्स पर, एक्स पर नौ है और वाई पर चार है, तो नौ कॉमा चार। और डी की बात करें दोस्त तो डी एक्स पर छह है, एक्स पर छह है और वाई पर, वाई पर तो एक है, तो छह कॉमा एक। आगे की बात, चंपा और चमेली कक्षा के अंदर आती हैं और कुछ मिनट तक देखने के बाद चंपा चमेली से पूछती है, क्या तुम नहीं सोचती हो कि ए बी सी डी एक वर्ग है? चमेली इससे सहमत नहीं है। दूरी सूत्र का प्रयोग करके बताइए कि इनमें कौन सही है। आपको बताना है कि चंपा सही बोल रही है या चमेली सही बोल रही है। मतलब चंपा और चमेली को छोड़ दो अगर, तो आपको ये डिसाइड करना है कि ये चार बिंदुएं ए बी सी और डी मिलकर एक स्क्वायर, एक वर्ग का निर्माण करते हैं या नहीं करते हैं। तो एक वर्ग होता क्या है, पहले तो ये जान लेते हैं कि एक वर्ग हम कैसे डिसाइड करेंगे कि ये एक वर्ग है। वर्ग की परिभाषा जो आपको पता है उसमें ये पता है कि इसकी चारों भुजाएं बराबर होती हैं और प्रत्येक कोण नब्बे अंश का होता है। लेकिन यहां पर यह परिभाषा नहीं चलेगी। क्यों नहीं चलेगी? क्योंकि हमें कोण के बारे में कुछ नहीं पता। इस चैप्टर में कोण के बारे में कुछ नहीं पता, केवल और केवल भुजाओं की ही बात होती है। तो ये तो बता दिया कि सर अगर इसकी चारों भुजाएं आपस में बराबर हैं, चारों भुजाएं आपस में बराबर हैं, तब पक्का ये वर्ग हो जाएगा। लेकिन नहीं, ये बात गलत है, इनकम्प्लीट है, ये बात कंप्लीट नहीं है, इनकम्प्लीट है। क्योंकि चारों भुजाएं अगर बराबर हुई तो ये रोम्बस भी हो सकता है, समचतुर्भुज भी हो सकता है। एक और आकृति होती है, ये वर्ग होता है, ये समचतुर्भुज जिसको हम रोम्बस बोलते हैं, ये होता है। अब आप कैसे डिसाइड करेंगे, इस, इसकी भी चारों भुजाएं बराबर हैं आपस में और इसकी भी चारों भुजाएं बराबर हैं। अब आपने अगर ये सिद्ध कर दिया कि सर एडी और ये एबी और ये एसी, बीसी और ये सीडी, ये सब की सब आपस में बराबर हैं, अगर ये सिद्ध कर दिया तो वो वर्ग भी हो सकता है, वो समचतुर्भुज भी हो सकता है। तो ये कैसे डिसाइड करेंगे कि वर्ग होगा या समचतुर्भुज होगा? इसके लिए आपको फाइंड आउट करना पड़ेगा इसके विकर्ण, इसके डायगोनल्स। अगर डायगोनल बराबर है, अगर ए सी बी डी के बराबर है तब वो वर्ग होगा। अगर डायगोनल्स बराबर हैं, भुजाएं बराबर हैं और इनके विकर्ण भी आपस में बराबर हैं, तब तो हम उसको नाम देंगे वर्ग का। लेकिन यहां पर देखो ये वाला विकर्ण छोटा दिख रहा है और ये वाला विकर्ण ज्यादा बड़ा दिख रहा है, मतलब अगर चारों भुजाएं बराबर हैं और विकर्ण बराबर नहीं है तब हम उसको नाम देते हैं समचतुर्भुज का, रोम्बस का। डिफरेंस दोनों में क्लियर है। तो मतलब इसमें हमें क्या-क्या खेल खेलना है, छह चीजें निकालनी है। सबसे पहले तो चारों भुजाएं, मतलब कि A B, B C, C D और डी ए, चार भुजाएं निकाल लेना है। चार भुजाएं निकालने के बाद आपको दोनों के दोनों विकर्ण भी निकालने पड़ेंगे। आपको ए सी निकालना पड़ेगा, आपको बी डी भी निकालना पड़ेगा। तो अगर ये दोनों विकर्ण आपस में बराबर हो गए और ये चार की चारों भुजाएं आपस में बराबर हो गई, तब हम बोल देंगे कि हाँ ये एक वर्ग है। पहले इतने का स्क्रीनशॉट लेंगे, उसके बाद इस क्वेश्चन को हम सॉल्व कर रहे होंगे, देखेंगे इसका सॉल्यूशन ध्यान से। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ऐसे क्वेश्चन अभी इसी प्रश्नावली में आगे भी मिलेंगे आपको, तो इसको ध्यान से समझने की जरूरत है। ध्यान से देखें यहां पर, तो ये सब छोड़ो, वहां पे देखो। सबसे पहले हम निकालते हैं ए बी। सबसे पहले बात होगी किसकी, ए बी की। अगर ए बी की बात करूं दोस्त, पहले में से कहां है ए, ये रहा, कहां है बी, ये रहा। पहले में से पहले को माइनस कर दिया, छह माइनस तीन का वर्ग, छह माइनस तीन का वर्ग प्लस दूसरे में से दूसरे में से दूसरे को माइनस कर दिया, सात माइनस चार का वर्ग। ये कितना आ गया, ये आ चुका है आपका छह माइनस तीन तीन, तीन का वर्ग नौ, सात माइनस चार तीन, तीन का वर्ग नौ, मतलब कि करड़ी में अट्ठारह, अंडर रूट एटीन। ऐसे ही आपने ए बी निकाला, अब आप निकालेंगे बी सी। अब हम निकालने वाले हैं बी सी। फॉर्मूला वही, पहले में से पहले को माइनस करेंगे, नौ माइनस छह, नौ माइनस छह का वर्ग, और अगला क्या है ध्यान से देख के बताओ, दूसरे में से दूसरा मतलब चार माइनस सात का वर्ग, चार माइनस सात का वर्ग। जब आपने नौ माइनस छह किया तो तीन आया, तीन का वर्ग आ गया नौ। जब आपने चार माइनस सात किया तो माइनस तीन आया और माइनस तीन का वर्ग भी आ गया नौ, और ये भी आ गया अंडर रूट एटीन। अब तक हमने देखा कि ये भुजा तो इस भुजा के बराबर है, एकदम बढ़िया काम चल रहा है, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। अब निकालोगे आप सी डी, क्या निकालेंगे, सी डी। सी डी में क्या होगा, सी डी में पहले वाले में से पहले वाले को माइनस, तो मतलब नौ माइनस छह कर दिया और चार माइनस एक कर दिया। क्या कर दिया, नौ माइनस छह का वर्ग प्लस चार माइनस एक का वर्ग, ये भी तीन का वर्ग, ये भी तीन का वर्ग, नौ धन नौ, और मतलब कि ये भी आ चुका है आपका अंडर रूट एटीन। सबके सब बराबर ही आ रहे हैं, अच्छी बात है ये तो, ये भी बराबर आ चुका है। अब बचा है कौन सा भुजा, कौन सी भुजा बची है, ए डी, तो ए डी निकालेंगे, ए डी अंडर रूट पहले में से पहले को माइनस कर दो तो छह माइनस तीन कर देंगे और एक माइनस चार कर देंगे। छह माइनस तीन का वर्ग प्लस वन माइनस फोर का वर्ग, ये कितना आ गया, यहां देखो ये छह माइनस तीन तीन, तीन का वर्ग नौ, और यहां भी एक माइनस चार माइनस तीन, माइनस तीन का भी वर्ग कितना नौ, तो ये भी आ चुका है अंडर रूट एटीन। आपने अभी तक क्या देखा, अभी तक देखा कि ये चार की चारों भुजाएं, चार की चारों भुजाएं आपस में बराबर हो चुकी हैं। यहां तक तो कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। मतलब ये वर्ग भी हो सकता है, ये सम चतुर्भुज भी हो सकता है, दोनों में से कोई भी हो सकता है। तो ये जानने के लिए कि वर्ग है या सम चतुर्भुज है, आपको निकालना पड़ेगा क्या, विकर्ण। इसके डायगोनल्स निकालेंगे, विकर्ण निकालेंगे, एसी का मान निकालेंगे और बीडी का मान निकालेंगे। आओ सबसे पहले देखते हैं एसी का मान। ध्यान से देखेंगे यहां पर सबसे पहले हम बात करेंगे एसी के मान की। तो यहां पर निकाल देता हूं दोस्त, ध्यान से देखेंगे ए सी, ए सी कितना, वही पहले में से पहले, ए कहां है ये, सी कहां है ये, नौ माइनस तीन करेंगे, पहले में से पहले का माइनस उसका वर्ग प्लस दूसरे में से दूसरे को माइनस, चार में से चार को माइनस और इसका वर्ग। ये तो शून्य हो गया, चार माइनस चार तो खत्म, इसमें कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। ये देखो नौ माइनस तीन, नौ माइनस तीन कितना होता है छह, छह का वर्ग कितना होता है छत्तीस, तो ये हो गया अंडर रूट छत्तीस, मतलब कि ये आ चुका है छह इकाई। एक डायगोनल निकाल लिया एसी। अब बारी आती है बी डी की, इस वाले डायगोनल की, इस वाले विकर्ण की, इसकी भी दूरी निकालो, बी डी भी निकालो। बी डी कितना आएगा, दोनों बिंदुओं के बीच की दूरी, तो पहले में से पहले को माइनस छह माइनस छह का वर्ग और दूसरे में से दूसरे को माइनस सात माइनस एक का वर्ग, इसको भी सॉल्व करेंगे, करड़ी में छत्तीस आएगा और ये भी छह आ चुका है। आपने क्या देखा कि चार की चार भुजाएं बराबर हैं, दोनों के दोनों विकर्ण बराबर हैं, मतलब ये दी हुई आकृति क्या है दोस्त, स्क्वायर है, ये एक वर्ग है। क्लियर है बातें? तो कौन सही हुई, कौन कौन आपस में बहस कर रही थी? हाँ, चंपा चमेली से पूछती है। चंपा जो है इसने क्वेश्चन किया कि क्या तुम नहीं सोचती कि एबीसीडी एक वर्ग है? तो चमेली सहमत नहीं है। चमेली बोली कि वर्ग नहीं है, तो चमेली गलत है यहाँ पर, चंपा यहाँ पर बिल्कुल सही बात कह रही थी। एक बार इसका स्क्रीनशॉट लेंगे और बढ़ेंगे हम अपने अगले क्वेश्चन की तरफ और देखेंगे प्रश्न संख्या छह।
क्वेश्चन नंबर सिक्स की बात करते हैं। निम्नलिखित बिंदुओं द्वारा बने, बनने वाले चतुर्भुज का प्रकार बताइए तथा अपने उत्तर के लिए कारण भी दीजिए। अब देखो, नाइन्थ क्लास में जो चतुर्भुज का अपना चैप्टर था, जो स्टूडेंट उसको बहुत ही बढ़िया से किया होगा उसके लिए ये सारी चीजें आसान हैं। जिनको चतुर्भुज बहुत अच्छे से नहीं आता उनके लिए भी ये सारी चीजें मैं आसान बनाऊंगा, टेंशन नहीं लेना। ये तो पता चल गया वर्ग कैसे और समचतुर्भुज कैसे डिसाइड करेंगे कि वर्ग है या समचतुर्भुज है। जैसे आपने वर्ग और समचतुर्भुज में खेला है, वर्ग और समचतुर्भुज में जो गेम आपने खेला है दोस्त, वही गेम आपको कहाँ खेलना है, आयत में और समांतर चतुर्भुज में। आयत में और समांतर चतुर्भुज मतलब कि पैरेललोग्राम में। क्लियर? कैसा गेम कि सर जब आमने सामने की भुजाएं बराबर होंगी तब वो आयत होगा, जब आमने सामने की भुजाएं बराबर होंगी तो वो समांतर चतुर्भुज भी हो सकता है। लेकिन अगर विकर्ण बराबर है तब तो वो आयत होगा। कहने का मतलब इन दोनों के विकर्ण बराबर होते हैं, इन दोनों के विकर्ण बराबर नहीं होते हैं। ये बातें आपको समझनी पड़ेंगी, सीखनी पड़ेंगी। आ रही है बात समझ में? तो आओ एक एक करके हर एक क्वेश्चन खेला जाए। यहाँ पर सबसे पहले हम फर्स्ट क्वेश्चन की बात करेंगे। यहाँ पर इन बिंदुओं को मैंने मान लिया ए बी सी डी। सबसे पहले इनकी भुजाओं को निकालेंगे, उसके बाद डिसाइड करेंगे कि विकर्ण निकालना है या नहीं निकालना है। आओ इनको, उनकी भुजाओं को निकालते हैं। सबसे पहले हम बात कर रहे हैं ए बी की। कौन सी बात कर रहे हैं हम? ए बी की। तो पहले में से पहले को minus one minus minus one करेंगे तो ये प्लस वन हो जाएगा, प्लस दूसरे में से दूसरे को minus zero minus minus two करेंगे तो zero minus minus plus two का वर्ग। ये कितना आ रहा है ध्यान से देखें तो ये एक और एक दो, दो का वर्ग चार हो चुका है और ये भी दो का वर्ग चार हो चुका है। ये आ गया हमारे पास अंडर रूट एट इकाई, अंडर रूट एट इकाई। इसके बाद ए बी के बाद हम बी सी की बात कर लेते हैं, बी सी की बात कर लेते हैं दोस्त। बी सी पहले में से पहले को minus minus one minus one का वर्ग प्लस दूसरे में से दूसरे को माइनस दो माइनस शून्य का वर्ग। जब आप इसको सॉल्व करेंगे माइनस एक माइनस एक माइनस दो माइनस दो का वर्ग कितना चार, माइनस दो का वर्ग कितना चार, प्लस दो का वर्ग कितना चार, तो ये भी आ गया आपका अंडर रूट एट। ए बी निकाल लिया, बी सी निकाल लिया, अब बारी है सी डी की। सी डी की, सी डी निकालेंगे, अंडर रूट माइनस एक माइनस माइनस प्लस तीन माइनस एक प्लस तीन का वर्ग प्लस दो माइनस शून्य का वर्ग, दो माइनस शून्य का वर्ग। आप चाहो तो पहले में से पहले इधर से माइनस कर लो या तो इधर से माइनस कर लो, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। इधर से खेलो या इधर से खेलो, आंसर सही आने का, ठीक है। जब आप इसको सॉल्व करेंगे, यहां से भी आपके पास चार धन चार आएगा, मतलब कि अंडर रूट एट। चारों भुजाएं निकल गई क्या? अभी नहीं, अभी एक डी ए बचा हुआ है, डी ए निकालेंगे, मतलब ये रहा डी, ये रहा ए, इन दोनों के बीच की दूरी कैसे निकाल रहे होंगे? इसी फॉर्मूले से, बिल्कुल यही नियम लगा के। पहले में से पहले को माइनस किया तो माइनस तीन और माइनस माइनस प्लस एक हो गया, प्लस एक हो गया इसका वर्ग, प्लस जीरो माइनस माइनस दो, मतलब कि जीरो प्लस दो का वर्ग। यहां से भी आपका अंडर रूट चार प्लस चार आ रहा है और यहां से भी कितना हो चुका है हमारे पास अंडर रूट एट इकाई। आप देख सकते हैं चार की चार भुजाएं आपस में बराबर आ चुकी हैं। अब बात होती है विकर्णों की, बात होती है विकर्णों की। तो जब भी आपको ये समझ में ना आया कि भुजाएं कौन सी है, विकर्ण कौन से हैं, तो हमेशा एक डायग्राम बनाएंगे, ए बी सी डी लिखेंगे। तो हमने ये चारों भुजाएं A B, B C, C D और डी ए निकाल लिया है। अब बात आती है विकर्ण की, मतलब आपको कैलकुलेट करना होगा सबसे पहले ए सी। तो सबसे पहले ए सी की बात कर लेते हैं, ए सी की बात कर लेते हैं। ये रहा ए, ये रहा सी, माइनस एक माइनस माइनस एक, मतलब हो जाएगा माइनस एक प्लस एक का वर्ग प्लस दूसरे में से दूसरे को माइनस करेंगे, देखेंगे क्या आएगा, दो माइनस माइनस दो का वर्ग, तो दो ये वाला और माइनस माइनस प्लस बन चुका है, प्लस दो का वर्ग। पहला वाला तो आपका ये शून्य हो गया, माइनस एक और प्लस एक, दो और दो चार, चार का वर्ग सोलह, अंडर रूट सोलह का मान आ जाएगा आपका चार इकाई। कितना आ गया ये, फोर यूनिट्स, चार इकाई। एसी एक विकर्ण निकाल लिया, दूसरा विकर्ण कौन सा है, बीडी है, ये वाला, ये वाला। तो दूसरा विकर्ण भी निकालेंगे, बीडी का मान भी निकालेंगे, कितना आ रहा है बीडी का मान, तो ये रहा बी, ये रहा डी। पहले में से पहले को माइनस करेंगे, माइनस तीन माइनस एक का वर्ग प्लस दूसरे में से दूसरे को माइनस करेंगे, शून्य माइनस शून्य का वर्ग। ये मिला जुला के माइनस चार का वर्ग, मतलब कि ये भी सोलह आ रहा है, तो ये आ गया आपका चार इकाई। आप देख पा रहे हैं यहाँ पर कि चार की चार भुजाएं आपस में बराबर हैं, दोनों के दोनों विकर्ण आपस में बराबर हैं। तो जब भी चारों भुजाएं और दोनों विकर्ण आपस में बराबर होते हैं, चार भुजाएं आपस में बराबर हो जाएं, दो विकर्ण आपस में बराबर हो जाएं, तो ऐसे चतुर्भुज का हम नाम देते हैं वर्ग, स्क्वायर। तो ये जो आकृति है ये कौन सी आकृति है, ए बी सी डी एक वर्ग है, ए बी सी डी एक वर्ग है। क्लियर हो रही हैं बातें, कोई दिक्कत? एक बार इसका स्क्रीनशॉट लेंगे और आगे बढ़ेंगे हम।
ठीक है, तो इसका सेकंड पार्ट देखते हैं। अब हम सेकंड पार्ट देखेंगे। सेकंड पार्ट में इसका नाम दे दिया पी क्यू आर एस, है ना, कुछ भी नाम दे सकते हैं। पी क्यू आर एस यहाँ पे मैं बना देता हूँ। इसका थर्ड पार्ट आप खुद से करेंगे, मैं पहले ही बता देता हूँ। D I Y, do it yourself. यहाँ पर एक चतुर्भुज बना दिया जिसका नाम है पी क्यू आर एस। सबसे पहले इनकी भुजाओं को निकालेंगे, जैसा कि हमने अभी प्रश्न संख्या छह के फर्स्ट पार्ट में किया है। सबसे पहले इनकी भुजाओं को कैलकुलेट करेंगे, मतलब कि हम निकाल रहे होंगे पी क्यू का मान। पी क्यू का मान ये हो गया एक्स वन वाई वन और ये हो गया आपका एक्स टू वाई टू। देखो यहाँ ध्यान से देखो, पहले में से पहले को माइनस करो, तीन माइनस माइनस प्लस तीन, तो ये हो गया तीन प्लस तीन का वर्ग प्लस वन माइनस फाइव का वर्ग, वन माइनस फाइव का वर्ग कितना आ रहा है ये, तीन धन तीन किया तो छः, छः का वर्ग कितना छत्तीस, एक माइनस पांच किया तो माइनस चार, माइनस चार का वर्ग कितना सोलह, छत्तीस और सोलह कितना हो गया अंडर रूट फिफ्टी टू इकाई। क्लियर है बात? तो ये पहली भुजा आ चुकी है आपके पास। इसी तरह से अन्य भुजाएं भी निकालेंगे। पी क्यू निकाल लिया, अब निकालेंगे क्यू आर, क्यू आर ये वाली निकाल लिया, अब हम निकालेंगे क्यू आर। क्यू आर की बात यहां पर करते हैं तो क्यू आर क्या है, अंडर रूट पहले में से पहले को माइनस तीन, इधर से कर लेते हैं माइनस, चलो यहीं से कर लो, शून्य माइनस तीन, शून्य माइनस तीन का वर्ग प्लस दूसरे में से दूसरे को माइनस तीन माइनस एक का वर्ग। जब आपने यहां पर शून्य माइनस तीन किया तो माइनस तीन माइनस तीन का वर्ग कितना नौ, प्लस तीन माइनस एक किया तो दो और दो का वर्ग कितना चार, ये कितना आ गया अंडर रूट थर्टीन इकाई, अंडर रूट थर्टीन यूनिट्स। इस बार देखो, इस बार कुछ ना कुछ नया खेल हो रहा है क्योंकि दोनों भुजाएं आपस में बराबर नहीं है। ये वाला आपने निकाला, ये अंडर रूट फिफ्टी टू आया था, ये वाला आपने निकाला, ये अंडर रूट थर्टीन आ रहा है, मतलब खेल कुछ नया है। आओ देखते हैं, आओ देखते हैं, वो तो आगे पता चलेगा ना कि क्या नया खेल है। अब हम बात करेंगे एस आर की, आर एस की। यहां पर क्या आर एस को पकड़ो, ये रहा दोनों, पहले में से पहले को minus, minus one minus zero का वर्ग, माइनस वन माइनस जीरो का वर्ग प्लस दूसरे में से दूसरे को माइनस, माइनस चार माइनस तीन का वर्ग, माइनस चार माइनस तीन का वर्ग। जब इनको आप सॉल्व कर रहे हैं तो कितना आ रहा है, माइनस एक का वर्ग एक, माइनस चार और माइनस तीन माइनस सात हो गया। माइनस सात का जब आप वर्ग कर रहे होंगे तो ये उनचास आता है, मतलब कि अंडर रूट फिफ्टी आ गया। आर एस कितना आ चुका है, अंडर रूट फिफ्टी आ चुका है। तो यहाँ आमने सामने की भुजाएं भी बराबर नहीं आ रही हैं, कोई दिक्कत वाली बात यहाँ तक सब कुछ क्लियर है। अब ध्यान से देखो, आर एस के बाद हम बात करेंगे पी एस की। पी एस की ये कितना आ रहा है, तो पी एस जो है वो आ रहा है आपका माइनस एक माइनस तीन, माइनस एक माइनस माइनस प्लस हो जाएगा तीन का वर्ग प्लस ऐसे ही ऐसे ही दोस्त माइनस चार दूसरे में से दूसरे को माइनस करेंगे, माइनस चार माइनस पांच का वर्ग, है ना। तो यहां पर क्या हो रहा है, तीन माइनस एक दो, दो का वर्ग चार, माइनस चार माइनस पांच माइनस नौ, माइनस नौ का वर्ग इक्यासी, ये आपका आ गया under root eighty five. Under root कितना, एटी फाइव। आप देख पा रहे हैं यहाँ पर चार की चारों भुजाएं अलग अलग आ रही हैं, चार की चारों भुजाएं अलग अलग आ रही हैं, तो यहाँ किसी विशेष प्रकार का चतुर्भुज नहीं बन रहा है, ये नॉर्मल चतुर्भुज बन रहा है आपका। क्लियर है? एक बार इसका स्क्रीनशॉट लेंगे और बढ़ेंगे हम अपने क्वेश्चन नंबर थर्ड पार्ट की तरफ। तो यहाँ पर हमने देखा कि कोई विशेष प्रकार का आपका, आपका चतुर्भुज नहीं बन रहा है। ठीक है, आपसे यही पूछा है क्वेश्चन में कि कोई चतुर्भुज बन रहा है अगर विशेष प्रकार का, जैसे कि वर्ग, समांतर चतुर्भुज, आयत या सम चतुर्भुज, कुछ ऐसा बन रहा है तो बताओ और उसका कारण भी बताओ। हमने देखा कि पहले वाले में तो वर्ग बन रहा था और कारण क्या था कि इसकी चारों भुजाएं बराबर थी और दोनों विकर्ण आपस में बराबर हैं। यहाँ पर जब चारों भुजाएं ही नहीं बराबर हैं तो कोई विशेष प्रकार का चतुर्भुज नहीं बनेगा, तो इसकी बात हम नहीं करेंगे। आगे देखेंगे थर्ड वाला पॉइंट। क्लियर है बातें? थर्ड वाले पॉइंट में मैंने बोला था ये आपको खुद करना है, लेकिन मैं एक बार करा देता हूं जिससे कि आपका कॉन्सेप्ट और अच्छे से क्लियर हो जाए। यहां पर इनको मान लिया मैंने ए बी सी डी। आओ इसका एक फिगर भी बना लेते हैं, इसका एक फिगर भी बना लेते हैं ऐसा करके कुछ, और इसका नाम दे दिया ए बी सी डी। सबसे पहले आप चारों भुजाओं को निकालेंगे। सबसे पहले हम बात करेंगे ए और बी के बीच की दूरी की। तो ए बी जब आप निकालेंगे, पहले में से पहले को माइनस सात माइनस चार का वर्ग प्लस दूसरे में से दूसरे को माइनस छह माइनस पांच का वर्ग। जब आपने सात माइनस चार का वर्ग किया तो कितना आ गया तीन, तीन का वर्ग हो गया नौ, छह माइनस पांच एक, एक का वर्ग हो गया एक। तो ये आ चुका है आपका अंडर रूट टेन इकाई, अंडर रूट टेन इकाई, करड़ी में दस इकाई। हमने एक चीज निकाल लिया ए बी, अब नंबर किसका आता है बी सी का, है ना। तो बी सी निकालेंगे इसी प्रकार से, कुछ नया नियम नहीं, बिल्कुल जैसे हमने ए बी निकाला वैसे ही हम निकाल रहे हैं क्या बी सी। बी सी में ये दोनों पॉइंट्स लेंगे, पहले में से पहले को माइनस, मतलब चार माइनस सात का वर्ग प्लस दूसरे में से दूसरे को माइनस तीन माइनस छह का वर्ग, कितना आ जाएगा ये, ये आपका आ चुका है। देखो जब चार माइनस सात करोगे तो माइनस तीन आएगा और माइनस तीन का वर्ग नौ होता है, तो यहां पर लिख देता हूं मैं नौ। तीन माइनस छह करोगे ये भी माइनस तीन आएगा, माइनस तीन का वर्ग होता है नौ, तो यहां भी लिख दिया नौ, नौ और नौ अट्ठारह, तो ये आ चुका है अंडर रूट एटीन इकाई।
दो भुजाएं, देखो यहां पर भी कुछ नया खेल होने वाला है, क्योंकि पहली भुजा हमारा आ चुका है अंडर रूट टेन और दूसरी भुजा हमारी आ चुकी है अंडर रूट एटीन, दोनों अलग अलग आ गई। आओ अब सी डी निकालते हैं, देखते हैं सी डी कितना आता है। बात करेंगे कि सी डी कितना आता है, तो सी डी की बात होगी अंडर रूट, देखो सी डी ये रहा, पहले में से पहले को माइनस एक माइनस चार का वर्ग, एक माइनस चार का वर्ग प्लस दूसरे में से दूसरे को माइनस दो माइनस तीन का वर्ग। इनको सॉल्व करेंगे तो एक माइनस चार होता है माइनस तीन, माइनस तीन का वर्ग हो गया नौ, दो माइनस तीन होता है माइनस एक और माइनस एक का वर्ग एक, ये आ गया अंडर रूट टेन इकाई। मतलब कि यहां कुछ ना कुछ ऐसा बन रहा है कि आमने सामने वाली भुजाएं आपस में बराबर हो रही हैं। तो देखने वाली बात यह है कि क्या इसका मान करड़ी में 18 आता है। आइए निकाल के देखते हैं, निकालना तो पड़ेगा ही। तो बात करेंगे हम ए डी की, बात करेंगे ए डी की। ए डी पहला और आखिरी, पहला और आखिरी, पहले में से पहले को माइनस चार माइनस एक का वर्ग, दूसरे में से दूसरे को माइनस पांच माइनस दो का वर्ग। तो आप देख पा रहे हैं चार माइनस एक तीन होता है और तीन का वर्ग नौ, पांच माइनस दो भी तीन होता है, तीन का वर्ग नौ, और ये बिल्कुल बराबर आ चुका है। मतलब यहां पर आप देख पा रहे होंगे दोस्त कि आमने सामने वाली भुजाएं, आमने सामने वाली भुजाएं आपस में क्या आ रही हैं, बराबर आ रही हैं। मतलब ये अंडर रूट टेन, ये भी अंडर रूट टेन, ये रूट एटीन और ये भी रूट एटीन, आमने सामने की भुजाएं बराबर हैं। मतलब हमारे पास दो ऑप्शंस हैं, या तो आयत होगा या तो समांतर चतुर्भुज होगा। अब बात आती है विकर्ण की। अगर विकर्ण बराबर हो गए तो आयत है, विकर्ण बराबर नहीं है तो क्या है, ये समांतर चतुर्भुज है। तो सबसे पहले हम कैलकुलेट करने वाले हैं ए सी को। ए सी को कैलकुलेट करेंगे। आइए निकालते हैं, देखते हैं कि ए सी का मान क्या आने वाला है। तो ये रहा विकर्ण ए सी, ये आ गया अंडर रूट ए सी, पकड़ो ए सी को, ये रहा पहला और तीसरा। पहले में से पहले को माइनस चार माइनस चार शून्य, चार माइनस चार का वर्ग प्लस दूसरे में से दूसरे को माइनस पांच माइनस तीन का वर्ग, पांच माइनस तीन का वर्ग, कितना आ गया, पहला तो शून्य खत्म हो गया, पांच माइनस तीन दो, दो का वर्ग चार, मतलब ये आ चुका है अंडर रूट फोर, और ये आपका आ जाएगा कितना, दो इकाई। कितना आ जाएगा ये, दो इकाई। मतलब एक विकर्ण हमारे पास ये वाला आ चुका है और इसका मान है दो इकाई। बात करेंगे इस वाले विकर्ण की, देखते हैं बी डी कितना आता है। बी डी, यहां पर बी डी कैलकुलेट कर लेते हैं इसके नीचे ही बी डी। जब आप बी डी निकालने बैठेंगे तो दूसरा और चौथा इन दोनों में, तो पहले में से पहले को माइनस सात माइनस एक का वर्ग, सात माइनस एक का वर्ग प्लस दूसरे में से दूसरे को माइनस छह माइनस दो का वर्ग, छह माइनस दो का वर्ग। जब आप सात माइनस एक करेंगे तो छह आएगा और छह का वर्ग करेंगे तो छत्तीस हो जाएगा। जब आप छह माइनस दो करेंगे चार आएगा, चार का वर्ग हो जाएगा सोलह और ये आ जाएगा अंडर रूट फिफ्टी टू। आपने देखा कि एक तो दो आ रहा है और दूसरा अंडर रूट फिफ्टी टू आ रहा है, मतलब यहां पर चारों भुजाएं तो बराबर हैं, ए बी बराबर बी सी बराबर सी डी बराबर डी ए, चारों भुजाएं तो बराबर नहीं, चारों भुजाएं नहीं बराबर हैं, आमने सामने की भुजाएं तो बराबर हैं, आमने सामने की भुजाएं तो दोस्त बराबर हैं, ए बी और सी डी आपस में बराबर है और ए डी और बी सी आपस में बराबर है, मतलब आमने सामने की भुजाएं तो बराबर हैं। इनके विकर्ण आपस में बराबर नहीं है, A C not equal to B D, मतलब इनके विकर्ण आपस में बराबर नहीं है, तो ये हो जाएगा समांतर चतुर्भुज, समांतर चतुर्भुज, या इसका एक और नाम है क्या, पैरेललोग्राम। क्या नाम है इसका दूसरा, पैरेललोग्राम। तो ये समांतर चतुर्भुज या पैरेललोग्राम हो जाएगा। एक बार इसका स्क्रीनशॉट लेंगे और बढ़ेंगे हम आगे की तरफ। तो हमने देखा प्रश्न संख्या छह में सबसे पहला जो ऑप्शन था ये वर्ग बना रहा था, दूसरा कुछ नहीं बना रहा था और तीसरा जो है वो समांतर चतुर्भुज बना रहा था। इनका कारण देना होगा तो पहले में आपने कार, कारण दिया कि इसकी सारी भुजाएं आपस में बराबर हैं, दोनों विकर्ण आपस में बराबर हैं, इसलिए ये वर्ग बनाया था। तीसरे में आपने क्या कारण दिया कि इसकी आमने सामने की भुजाएं बराबर हैं और विकर्ण आपस में बराबर नहीं है, इसीलिए ये समांतर चतुर्भुज बनाएगा। क्लियर है बातें? अब बढ़ते हैं हम प्रश्न संख्या सात की तरफ। एक्स अक्ष पर वह बिंदु ज्ञात कीजिए। नाइन्थ क्लास में पढ़ के आए हो, एक्स अक्ष का निर्देशांक क्या होता है, एक्स कॉमा जीरो। वाई अक्ष का निर्देशांक क्या होता है, जीरो कॉमा वाई। ये मैं पिछली क्लासेस में भी बता चुका हूं, बहुत इंपॉर्टेंट है ये जानना कि जल्दी से नोट बना के कहीं लिख लेंगे अभी के अभी कि एक्स अक्ष का निर्देशांक होता है एक्स कॉमा जीरो, वाई अक्ष पे किसी बिंदु का निर्देशांक होता है जीरो कॉमा वाई। ये दोनों पॉइंट बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है, छोटी सी बात है लेकिन ये छोटी बात अगर नहीं आएगी तो ये बड़ा क्वेश्चन आपसे सॉल्व नहीं होगा। क्लियर है बातें? तो बोल रहा है एक्स अक्ष पर वह बिंदु ज्ञात कीजिए जो इससे समदूरस्थ हो। मान लो एक्स अक्ष पर कोई बिंदु है पी, ऐसा ये एक्स अक्ष के ऊपर है तो इसका निर्देशांक क्या होना चाहिए, एक्स कॉमा जीरो। और दो बिंदु ए तथा बी है, ये ए है और ये बी है, जो इस बिंदु P से समदूरस्थ है, मतलब ए बिंदु और बी बिंदु P से समान समान दूरी पर हैं। अगर हम देखें कि P और A के बीच की जितनी दूरी होगी वही दूरी बिल्कुल P और B के बीच की भी होगी। कहने का मतलब क्या? कहने का मतलब है कि PA बराबर हो जाएगा PB के।
यही कॉन्सेप्ट है बस, ये अगर समझ में आ गया तो ये पूरा क्वेश्चन बहुत ही आराम से आपसे सॉल्व हो जाने वाला है। बार बार आपके एग्जाम के लिए ये बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन होने वाला है, बार बार आपके एग्जाम में ये पूछा गया है। बोर्ड एग्जाम का पेपर उठा के देखेंगे, किसी भी बोर्ड एग्जाम का देख लो, चाहे cbse बोर्ड का चाहे स्टेट बोर्ड का, ये क्वेश्चन बार बार आया हुआ है, तो मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। इसको अपनी बुक में भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस आप मार्क कर लेंगे। आइए देखते हैं कैसे इसको खेलना है। ए का निर्देशांक है दो कॉमा माइनस पांच, बी का निर्देशांक है माइनस दो कॉमा नौ। मैंने बोला पी ए और पी बी को आपस में बराबर कर दो। अब बराबर करने के लिए आपको सबसे पहले पी ए निकालना पड़ेगा, उसके बाद आपको पीबी निकालना पड़ेगा, उसके बाद बराबर करेंगे। तो बात पहली है कि पी ए क्या होगा। तो देखो आपके पास पी भी पता है, आपके पास ए भी पता है। पहले फॉर्मूला लिखेंगे, दूरी सूत्र लिखेंगे, under root x two minus x one square plus y two minus y one square. बात पी और ए की हो रही है तो ये आपका एक्स वन वाई वन बन जाएगा, ये आपका एक्स टू और वाई टू बन जाएगा। इनका मान यहां से उठाओ, यहां लगा दो, कितना बन जाएगा ध्यान से बताओ। पहले में से पहले को माइनस एक्स माइनस दो का वर्ग plus y two minus y one, दूसरे में से दूसरे को माइनस जीरो माइनस माइनस पांच इसका वर्ग। इसको सॉल्व करेंगे, आपके पास पी ए आ जाएगा। कैसे, आइए देखते हैं। अंडर रूट एक्स माइनस टू का वर्ग, अब इसको छेड़ना नहीं है, जैसे ऐसे रहने दो, प्लस ये माइनस पांच का वर्ग करेंगे, माइनस माइनस प्लस पांच, पांच का वर्ग पच्चीस। तो ये आपके पास दोस्त आ चुका है क्या, ये हमारे पास आ चुका है अपना पी ए का मान। इसको बना दिया समीकरण संख्या एक, मतलब इसका काम तमाम कर दिया आपने। अब बात करेंगे किसकी, पी बी की। जिस प्रकार से आपने अभी पी ए कैलकुलेट किया है, इसी प्रकार से आप पीबी को कैलकुलेट कर रहे होंगे। ध्यान से देखेंगे यहां पर एक बार, पीबी क्या होगा, पीबी अंडर रूट। अब जब पीबी की बात होगी तो x1 y1 और x2 y2 बदल जाएगा, मतलब ये x2 हटा दो, y2 हटा दो और इसको बोल दो कि ये बन गया अब x2 और y2, ये x1 y1, ये x2 y2, खेल जाओ। कैसे सर, पहले में से पहले को माइनस, मतलब x माइनस माइनस दो, x माइनस माइनस दो का वर्ग प्लस दूसरे में से दूसरे को माइनस जीरो माइनस नौ का वर्ग, जीरो माइनस नौ का वर्ग। इसको सॉल्व करेंगे तो ये माइनस माइनस प्लस हो जाएगा, मतलब x प्लस टू का स्क्वायर प्लस नौ का वर्ग होता है इक्यासी। हमारे पास पीए भी आ चुका है, पीबी भी आ चुका है और क्वेश्चन में पता है कि ये दोनों बिंदु आपस में पी से समदूरस्थ हैं, मतलब पीए और पीबी को बराबर करना है। तो अगली लाइन में यही बात लिखने वाले हैं कि क्वेश्चन के अनुसार पीए बराबर पीबी होना चाहिए। क्या होना चाहिए, पीए बराबर पीबी। तो अब पीए बराबर पीबी कर दो, आपके पास पीए भी आ चुका है, पीबी भी आ चुका है, दोनों को बराबर करेंगे। सबसे पहले पीए के नीचे पीए का मान लिखो, अंडर रूट X minus two का square plus twenty five equal to under root PB का मान लिखना, पीबी के नीचे पीबी का मान x प्लस टू का square plus eighty one plus eighty one. Clear है? अब क्या करने वाले हैं दोनों देखो जब भी दोनों तरफ आपको रूट दिख रहा है, आपको करड़ी का चिन्ह दिख रहा है, दोनों तरफ वर्ग करने पर ये गायब हो जाता है। तो हम क्या करेंगे, दोनों तरफ वर्ग करने पर, दोनों तरफ वर्ग करेंगे, वर्ग करने पर जैसे ही आप वर्ग करेंगे तो वर्ग से स्क्वायर से करड़ी कैंसिल हो जाएगा, यहां पर बच जाएगा x माइनस दो का वर्ग प्लस पच्चीस और यहां पर बच जाएगा x प्लस दो का वर्ग प्लस इक्यासी। ऐसा कुछ क्वेश्चन जब आपको मैं द्विघात समीकरण पढ़ा रहा था, प्रश्नावली चार दशमलव एक कराया था, उसके पहले क्वेश्चन का पहला पार्ट ऐसा ही था, है ना, जहां पर इसको सिंप्लीफाई करना हमने सीखा था। तो मैं बार-बार आपको बोलता हूं कि हर एक चैप्टर एक दूसरे चैप्टर से कनेक्ट होता है, हर एक चैप्टर को आपको बहुत डेडिकेशन के साथ पढ़ने की जरूरत है। आइए इसको सॉल्व करते हैं, देखेंगे a माइनस बी का वर्ग, a माइनस बी का वर्ग का फॉर्मूला सभी स्टूडेंट को याद होना चाहिए। ये, ये होता है a square plus B square minus two A B. यही फॉर्मूला यहां लगाएंगे तो हो जाएगा ए स्क्वायर मतलब एक्स स्क्वायर, बी स्क्वायर मतलब दो का स्क्वायर चार माइनस दो गुणे एक्स गुणे दो मतलब चार एक्स, ये तो सबको आता होगा, प्लस का पच्चीस बराबर। अब ये बन गया ए प्लस बी का होल स्क्वायर का फॉर्मूला, तो प्लस में यहाँ प्लस आ जाएगा। ये फॉर्मूला यहाँ लगाएंगे तो ये बन रहा होगा दोस्त आपका ये क्लियर प्लस एटी वन। कौन कौन कट रहा है उसको उड़ा दो, एक्स स्क्वायर से एक्स स्क्वायर को काट दो, प्लस चार से प्लस चार को काट दो और कुछ नहीं कटेगा। अब आगे, अब आगे क्या, इस माइनस चार को और इस प्लस चार को इधर लाओ, माइनस चार एक्स और ये प्लस चार एक्स इधर आके बन जाएगा माइनस चार एक्स। ये तो इक्यासी अपनी जगह पर है, पच्चीस को उधर ले जाएंगे माइनस का पच्चीस, माइनस चार एक्स माइनस चार एक्स होता है माइनस का आठ एक्स। इक्यासी माइनस पच्चीस करेंगे, ग्यारह माइनस पाँच छः, सात, सात माइनस दो पाँच। एक्स का मान हमारे पास आ रहा है छप्पन बटे माइनस आठ मतलब कि माइनस का सात। एक्स का मान कितना आ गया माइनस का सात। तो इस P बिंदु का निर्देशांक क्या हो जाएगा, तो लिखेंगे P बिंदु का निर्देशांक जो होगा x की जगह पर तो माइनस सात आ जाएगा, ये वाला माइनस सात, और y की जगह पर पहले भी शून्य था अभी भी शून्य ही रहेगा। तो ये हो गया दोस्त x अक्ष पर वो बिंदु जिसका निर्देशांक आपसे पूछा जा रहा था। बहुत ही इंपॉर्टेंट, बहुत ही जबरदस्त क्वेश्चन था। एक बार स्क्रीनशॉट लेंगे और जैसे ही क्लास खत्म होगी इसको दोबारा प्रैक्टिस जरूर करेंगे। जैसे ही क्लास खत्म होगी बिल्कुल टाइम नहीं देना है, कॉपी पेन लेके बैठना है और NCERT बुक ओपन करेंगे, प्रश्न संख्या सात को तुरंत खेल जाना है। बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है आपके बोर्ड एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से। बात करेंगे अपने प्रश्न संख्या आठ की।
Y का वह मान ज्ञात कीजिए जिसके लिए बिंदु P और Q के बीच की दूरी 10 मात्रक है। आपके पास यहां पर मतलब फॉर्मूला वही लगना है, फॉर्मूला कुछ नया नहीं लगाया। जब से मैं आपको प्रश्नावली सात दशमलव एक आज करा रहा हूं तब से एक ही फॉर्मूला लग रहा है, केवल और केवल दूरी सूत्र। यहां भी वही लगने वाला है। आइए देखते हैं किस प्रकार से इसको हम डील कर रहे होंगे। इसको बोल दिया एक्स वन वाई वन, इसको बोल दिया एक्स टू और वाई टू, है ना, और इन दोनों के बीच की दूरी निकाल दिया। तो लिखेंगे पी क्यू बराबर, पहले तो फॉर्मूला लिखेंगे x two minus x one का वर्ग plus y two minus y one का वर्ग। क्लियर है बातें? तो फॉर्मूला हो गया, सबका मान रखेंगे। पहले में से पहले को माइनस करेंगे 10 माइनस दो का वर्ग प्लस दूसरे में से दूसरे में से दूसरे को माइनस करेंगे y माइनस माइनस तीन का वर्ग। ठीक है, और देखो इन दोनों के बीच की दूरी हमें पहले से पता है 10, मतलब PQ का मान कितना होने वाला है 10। बस यही चीज नया थी कि यहां पर PQ का मान पहले से ही आपको पता है 10 मात्रक, तो वहां पर PQ का मान रख देंगे। 10 मात्रक भी लिखा हो सकता है या 10 इकाई भी लिखी हो सकती है, तो उसको ध्यान देंगे। आइए इसको डील करते हैं आगे। क्या एक तरफ करड़ी है, एक तरफ नहीं है, दोनों तरफ वर्ग कर दो। जब इधर वर्ग करेंगे तो ये 100 हो जाएगा, जब इधर वर्ग करेंगे तो ये जो रूट का चिन्ह है, करड़ी का जो चिन्ह है वो हट जाएगा। वर्ग करने से करड़ी का चिन्ह गायब हो जाता है, तो ये पूरा का पूरा गायब हो जाएगा और ये 10 माइनस दो आठ, आठ का वर्ग हो गया चौसठ, और ये बन गया आपका y minus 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 plus तीन का वर्ग। क्लियर है बातें? तो इसको एक बार सॉल्व करेंगे और y का मान हम निकालेंगे किस प्रकार से, ध्यान से देखें। 100 बराबर चौसठ धन, इसको a धन b का होल स्क्वायर से ओपन करना, a वर्ग धन तीन का वर्ग नौ धन दो ए बी मतलब दो गुणे तीन गुणे वाई छह वाई, सबको एक तरफ करके लिखेंगे तो ये हो जाएगा y square plus six y plus चौसठ और नौ को जोड़ेंगे नौ चार तेरह तिहत्तर हो जाएगा। इस सौ को उधर ले जाएंगे माइनस का सौ हो जाएगा। यहां से आप एक द्विघात समीकरण बनाएंगे दोस्त, द्विघात समीकरण तिहत्तर माइनस सौ करेंगे कितना आ जाएगा, माइनस का सत्ताईस आ जाएगा, तो यहां माइनस का सत्ताईस लिख देंगे। अब ये तो सबको आता होगा कि इस द्विघात समीकरण को हल कैसे करना है, चैप्टर फोर में बताया था मैंने, है ना। तो आपका काम है इसको हल करना और y के दो मान आ रहे होंगे, दोनों मान आपको कमेंट बॉक्स में पिन करना है कि कमेंट बॉक्स में जल्दी से बता देना है कि y का कौन-कौन सा मान आ रहा होगा। बहुत ही आसान सा आपके लिए एक छोटा सा टास्क दिया है, तो ये पूरा क्वेश्चन आप खुद अपनी कॉपी पर करेंगे। एक बार इसका स्क्रीनशॉट लेंगे दोस्त, एक बार स्क्रीनशॉट।
तो देखते हैं अपना अगला क्वेश्चन, प्रश्न संख्या नौ की बात करेंगे और ये रहा दोस्त आपका प्रश्न संख्या नौ। यहां बात हो रही है यदि Q जीरो कॉमा एक बिंदुओं P और R से समदूरस्थ है, मतलब कि जो Q है ना, ये जो अपना पॉइंट Q है वो दो बिंदु P और R से समदूरस्थ है, मतलब P यहां होगा, R यहां होगा। Q और P के बीच की जो दूरी होगी ना, Q और P के बीच की जो दूरी होगी, ये वाली दूरी, वही दूरी Q और R के बीच की भी है, मतलब ये दोनों के दोनों बिंदु जो हैं वो Q से समदूरस्थ हैं, समान दूरी पर हैं। कहने का मतलब है यहाँ पर हमें जानना पड़ेगा कि QP जो होगा वो QR के बराबर हो जाएगा। क्लियर है बातें सबका? एक बार निर्देशांक लिखेंगे। Q का निर्देशांक है शून्य कॉमा वन, P का निर्देशांक है पांच कॉमा माइनस तीन और R का निर्देशांक है x कॉमा छः। आगे क्या बोल रहा है, तो x के मान ज्ञात कीजिए, दूरियां QR और PR भी ज्ञात कीजिए। जो भी पूछ रहा है हम निकालेंगे सब कुछ। अपना एक ही कॉन्सेप्ट है दोस्त समदूरस्थ होने के लिए। जब भी समदूरस्थ होगा हम क्या करेंगे, इतना बराबर इतना, मतलब QP बराबर QR कर दो, बात खत्म। सबसे पहले हम QP कैलकुलेट करेंगे। सबसे पहले हम बात करेंगे QP की। ये रहा QP, इसको बोल दिया x1 y1, इसको बोल दिया दोस्त x2 y2। डिस्टेंस फॉर्मूला, दूरी सूत्र यहां पे लिखेंगे x2 माइनस एक्स वन का square plus y two minus y one का स्क्वायर। ये बात क्लियर है? आप कुछ करना है क्या, आप उठाओ वहां से मान यहां पर रख दो, मतलब under root x two minus x one, पहले में से पहले को माइनस कर दो, पांच माइनस जीरो इसका वर्ग प्लस दूसरे में से दूसरे को माइनस कर दो, माइनस तीन माइनस एक इसका वर्ग। अब इसको सॉल्व कर दो फटाफट। ये देखो पांच माइनस जीरो पांच, पांच का वर्ग पच्चीस, माइनस तीन माइनस एक माइनस चार, माइनस चार का वर्ग हो गया सोलह, और इन दोनों को मिला के हो गया अंडर रूट फोर्टी वन इकाई। क्लियर? कोई दिक्कत वाली बात? अंडर रूट फोर्टी वन यूनिट आ चुका है अपना, क्या क्यूपी आ चुका है। जैसे आपने क्यूपी निकाला वैसे ही क्या निकालना है दोस्त, क्यू आर। आओ क्यू आर निकालते हैं। तो ये रहा क्यू आर। क्यू आर में लिखेंगे अंडर रूट क्यू और आर को देखेंगे, अब एक्स वन वाई वन बदल जाएगा, इसको हटा दो, अब आर को दे दो, ये मान आर को उठा के दे दो कि ये एक्स टू हो गया और ये वाई टू हो गया, है ना। तो जब आप क्यू आर कैलकुलेट करेंगे तो पहले में से पहले को माइनस कर दो, एक्स में से शून्य को माइनस करेंगे, एक्स माइनस शून्य, एक्स माइनस जीरो का स्क्वायर प्लस दूसरे में से दूसरे को माइनस करेंगे, छह माइनस एक का स्क्वायर, इसको सॉल्व करेंगे दोस्त। तो जब x में से जीरो माइनस करेंगे तो x बचेगा और x का स्क्वायर आ गया x square plus छः माइनस एक पाँच, पाँच का स्क्वायर पच्चीस। अब क्योंकि ये दोनों बिंदु बिंदु Q से समदूरस्थ हैं, मतलब कि यहाँ पर QP और QR ये दोनों आपस में बराबर हो जाएंगे। लिखेंगे QP बराबर QR। QP के नीचे लिख देंगे under root forty one, QR के नीचे लिख देंगे under root x square plus twenty five, under root x square plus twenty five. Clear है बात? दोनों तरफ वर्ग करेंगे। जब दोनों तरफ आपको अंडर रूट का साइन दिख रहा है, करड़ी का साइन दिख रहा है, तो इस केस में हम वर्ग करेंगे तो करड़ी गायब हो जाएगी दोनों तरफ से और ये आ जाएगा आपका 25 को इधर भेजेंगे माइनस हो जाएगा, मतलब 41 माइनस 25। जब 41 माइनस 25 करते हैं तो आपका 16 आ जाता है। यहां से x का मान निकालेंगे दोस्त, तो जब स्क्वायर उधर जाएगा तो ये अंडर रूट में आ जाएगा और यहाँ प्लस माइनस दोनों का चिन्ह लग जाएगा, मतलब x का मान आ गया प्लस माइनस फोर। दोनों सही है, प्लस फोर भी हो सकता है और माइनस फोर भी हो सकता है। क्लियर है बातें? x का मान पूछ रहा था, हमने निकाल दिया। अब बात हो रही है QR और PR को भी ज्ञात कीजिए। QR और PR, तो QR ये रहा। अब x का मान यहाँ पर आप प्लस फोर रखो या माइनस फोर रखो तो 25 और यहाँ पर 16, ये भी अंडर रूट फोर्टी वन आ जाएगा। जब आप QR निकालेंगे तो ये भी कितना आ जाएगा, x का मान रखेंगे यहाँ पर, QR निकालो, QR कितना है under root x square plus twenty five. X की जगह पर आप चार रखेंगे, जब चार रखेंगे तो चार का वर्ग यहाँ पर सोलह आ जाएगा प्लस पच्चीस, मतलब क्यू आर भी कितना आ गया under root forty one, under root forty one. Q R निकाल दिया। पी आर बोल रहा है, बोल रहा है ये वाला भी निकालो, ये वाली भी डिस्टेंस आप निकालो, तो ये आप खुद निकालेंगे दोस्त पी और आर। इसका आपको कोऑर्डिनेट पता ही चल गया, चार कॉमा छः है। इन दोनों के बीच की दूरी निकालकर आप कमेंट बॉक्स में आंसर जरूर करेंगे। एक बार इसका स्क्रीनशॉट लेंगे और बढ़ेंगे हम अपने आज के आखिरी क्वेश्चन पर। प्रश्न संख्या दस की बात करेंगे। प्रश्न संख्या दस की बात होगी। प्रश्न संख्या दस में बोल रहा है एक्स, एक्स और वाई, एक्स और वाई में एक ऐसा संबंध ज्ञात कीजिए, एक्स और वाई में एक ऐसा संबंध ज्ञात कीजिए कि बिंदु एक्स कॉमा वाई बिंदुओं तीन कॉमा छह और माइनस तीन कॉमा चार से समदूरस्थ हों। ये समदूरस्थ का बार बार आपके एग्जाम में क्वेश्चन आया हुआ है, कई बार बता, बता रहा हूं क्योंकि इस पर एक जबरदस्त प्रैक्टिस चाहिए, बेहतरीन प्रैक्टिस चाहिए कि समदूरस्थ वाला कोई भी क्वेश्चन आपके एग्जाम में आ जाएगा, आपसे नहीं बचना चाहिए वो। आगे बात समझ में आओ, फोटो बनाते हैं इसका कि बिंदु इतना, बिंदुओं इतना इतना से समदूरस्थ है। ये वाली जो बिंदु है ना, जिसको मैंने P बोल दिया, ये दो बिंदुओं से समान दूरी पर है। इसको मैंने Q बोल दिया, इसको मैंने R बोल दिया। Q का निर्देशांक है तीन कॉमा छः, R का निर्देशांक है माइनस तीन कॉमा चार। बोला ये जो बिंदु है ना, ये इन दोनों बिंदुओं से समान दूरी पर है, मतलब यहां भी आपको क्या करना है, PQ बराबर PR। अब पहले PQ निकालेंगे और PQ निकालने के लिए इसको मैंने बोल दिया x1 y1, इसको मैंने बोल दिया x2 y2। अब निकालेंगे यहां पर हम PQ, under root पहले में से पहले को माइनस x माइनस तीन का वर्ग, x माइनस तीन का वर्ग प्लस दूसरे में से दूसरे को माइनस y माइनस छह का वर्ग। तो ये आपका आ चुका है PQ। अब हम निकालेंगे PQ के बाद PR। अब जब PR निकालेंगे तो यहां से x2 y2 हटाएंगे और कहां पर डाल देंगे x2 y2 को, यहां पर डाल देंगे। अब हम निकालेंगे दोस्त PR का मान। PR, PR हो जाएगा अंडर रूट पहले में से पहले को माइनस, तो x minus minus plus three हो जाएगा का वर्ग। देखो x माइनस माइनस थ्री मतलब x प्लस थ्री इसका वर्ग, फिर y माइनस फोर का वर्ग प्लस y माइनस फोर का वर्ग। हमने दोनों दूरियां निकाल ली, PQ भी निकाल दिया, ये वाली दूरी भी निकाल दी और PR ये वाली दूरी भी निकाल दी। अब इन दोनों को आपस में बराबर करना है। जैसा कि हमें पता है क्वेश्चन के हिसाब से, क्वेश्चन में जो दिया है कि PQ और PR आपस में बराबर होने चाहिए, तो PQ के नीचे ये वाली बात लिख देंगे x माइनस तीन का वर्ग प्लस y माइनस छः का वर्ग, और PR के नीचे लिख देंगे ये वाली बात, PR का मान x प्लस तीन का वर्ग प्लस y माइनस चार का वर्ग। बस ये बात हो गई खत्म। दोनों तरफ करड़ी दिख रही, दोनों तरफ वर्ग करेंगे तो रूट गायब हो जाएगा, रूट गायब हो जाएगा तो आपके पास ये चीजें बच जाएंगी। रूट गायब होने के बाद आपके पास दोस्त ये वाली चीजें बच जाएंगी। अब इनको हम फॉर्मूला लगाकर ओपन करेंगे, a माइनस बी का होल स्क्वायर का फॉर्मूला लगाएंगे तो ये कुछ इस प्रकार से आएगा। यहाँ पर a माइनस बी का होल स्क्वायर का फॉर्मूला लगाएंगे तो ये ऐसा आ जाएगा, और इधर a प्लस बी का होल स्क्वायर लगाएंगे तो ये कितना आ जाएगा, x square plus nine plus six x, और यहाँ पर a माइनस बी का होल स्क्वायर का फॉर्मूला लगाएंगे तो ये कुछ इस प्रकार से दोस्त आ जाएगा। क्लियर है बातें? अब ये सब कुछ मान हमारे पास आ चुका है। कौन कौन उड़ाया जा सकता है, एक्स स्क्वायर से एक्स स्क्वायर, नाइन से नाइन उड़ा दिया, ये दोनों नहीं उड़ा सकते हैं, विपरीत चिन्ह के हैं ये, वाई स्क्वायर से वाई स्क्वायर, और बस इतना हो गया। अब जो भी बचा है एक्स और वाई वाले को एक तरफ कर लेंगे, मतलब माइनस का छह एक्स और क्या है, माइनस का बारह वाई, इधर से x और y वालों को इधर ले आएंगे तो ये हो जाएगा इधर आके माइनस का छह एक्स और प्लस का आठ वाई, है ना। सभी एक्स वाई को एक तरफ कर लिया, जितने भी नंबर है सबको उधर भेज दो, सोलह वहीं पर रहेगा और ये छत्तीस भी उधर पहुंच जाएगा, तो ये बन जाएगा सोलह माइनस छत्तीस। क्लियर। एक्स वाले को एक्स वाले को एक साथ जोड़ेंगे तो ये हो जाएगा माइनस बारह एक्स और वाई वाई को एक साथ करेंगे तो ये हो जाएगा माइनस का चार वाई और सोलह माइनस छत्तीस हो जाएगा माइनस का बीस। माइनस चार यहाँ से कॉमन लेंगे, यहाँ बचेगा तीन एक्स प्लस वाई और यहाँ माइनस बीस। माइनस से माइनस को उड़ा दिया और चार को उधर भेजेंगे, चार जो है बीस में भाग होगा तो पाँच आ जाएगा, है ना। तो ये x और y में एक संबंध, एक रिलेशन पूछ रहा था, हमने x और y में एक रिलेशन बता दिया। तो इस प्रकार से हमने प्रश्नावली सात दशमलव एक बहुत ही बेहतरीन तरीके से किया, जिसमें हर एक क्वेश्चन को समझा और ये भी देखा, ये भी पाया कि हर एक क्वेश्चन में प्रश्न संख्या एक से लेकर प्रश्न संख्या दस तक हर एक सवाल में एक ही फॉर्मूला, मतलब इतनी मजेदार बात कि एक ही सूत्र से हमारा पूरा का पूरा ये प्रश्नावली सात दशमलव एक कंप्लीट हो गई है। मतलब इस चैप्टर में मेहनत कहां पर है? मेहनत दो जगह है, एक तो बस सिंपल सा फॉर्मूला याद करने में मेहनत है थोड़ी सी, और दूसरा प्लस माइनस, मतलब कि आपकी कैलकुलेशन गलत नहीं होनी चाहिए। कैलकुलेशन सुधारनी है तो प्रैक्टिस करो, खूब प्रैक्टिस करो, तभी कैलकुलेशन आपकी बढ़िया हो सकती है। तो इस एक्सरसाइज को, इस प्रश्नावली को अभी इसी वक्त एक बार दोबारा अपने मन से करेंगे। जितने क्वेश्चन मैंने इंपॉर्टेंट बताए उस पर विशेष ध्यान देंगे, क्योंकि आपके बोर्ड में उसके आने के चांसेस ज़्यादा होते हैं। तो दोस्त आज की क्लास के लिए इतना ही था। एक छोटी और ज़रूरी बात आपके लिए, उसके बाद आज की क्लास हम यहीं पर समाप्त कर रहे होंगे। जैसा कि आपको पता है, Magnet Brains प्रोवाइड करता है हाई क्वालिटी एजुकेशन और ये हमारे टॉप कोर्सेज हैं जो इंग्लिश और हिंदी दोनों ही माध्यम में अवेलेबल हैं। यहाँ पर हम इंग्लिश मीडियम के साथ साथ हिंदी मीडियम की भी तैयारी करवाते हैं। यहाँ cbse बोर्ड के साथ साथ अदर स्टेट बोर्ड्स भी अवेलेबल हैं, जिसमें Delhi board, bihar board, UP board, mp board और राजस्थान बोर्ड है। इसके अलावा हम वैदिक मैथ्स क्रैश कोर्स और स्पोकन इंग्लिश की भी क्लासेज अवेलेबल कराते हैं। आप हमें अदर सोशल मीडिया नेटवर्क से फॉलो करना बिल्कुल नहीं भूलेंगे और अपनी अच्छी और बेहतरीन तैयारी करने के लिए आप ग्रैब करेंगे ई नोट्स और ई बुक्स, जिसका लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया गया है। तो आज के लिए इतना ही था। अपना ख्याल रखेंगे, मैथ्स की दमदार प्रैक्टिस चलती रहनी चाहिए। मिलते हैं अगली क्लास में। Thank you so much.